Turkey का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Turkey का कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो Turkey जो है एक देश का नाम है जिसे हिंदी में हम तुर्की कहते हैं। इसके अलावा Turkey जो है वो किसी नासमझ को भी कह सकते हैं। और पेरू पक्षी यानी कि एक प्रकार का जो पक्षी होता है, कुछ दिखने में इस तरीके का होता है, तो इस पक्षी को भी Turkey कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी आखिरी फिल्म एक असली Turkey थी यानी कि नासमझ थी या नासमझी थी, तो आप कहेंगे his last movie was a real turkey. His last movie was a real turkey. या अगर आप ये कहना चाहें कि एक तुर्की कालीन ने फर्श को सजाया, तो आप कहेंगे a Turkey carpet adorned the floor. A Turkey carpet adorned the floor. या अगर आप ये कहना चाहें कि तुर्की कभी एक महत्वपूर्ण औपनिवेशिक शक्ति था, तो आप कहेंगे Turkey was once an important colonial power. Turkey was once an important colonial power.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।